ऋषि मृकंडु और उनकी पत्नी मरुद्वती की कोई संतान नहीं थी। तब दोनों ने भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए बड़ी ही घोर तपस्या की। ऋषि मृकंडु की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव वहां प्रकट हुए और उन्होंने ऋषि से कोई वर मांगने को कहा। ऋषि मृकंडु ने अपने लिए एक पुत्र का वरदान मांगा। भगवान शिव उसे पुत्र प्राप्ति का वरदान देने को तैयार हो गए, पर उन्होंने एक शर्त रख दी। शिव जी बोले, मैं तुम्हें दो विकल्प देता हूँ। पहला, एक ऐसा पुत्र जो अति बुद्धिमान एवं धर्मपरायण होगा, किंतु उसकी आयु केवल 16 वर्ष तक की होगी, या फिर एक ऐसा पुत्र जिसकी आयु तो बहुत होगी पर वो दुष्ट स्वभाव वाला और सुस्त प्रवृत्ति का होगा। आप सबको हमारा नमस्कार। आपके अपने चैनल OM GANPATAYE में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे हर वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। ऋषि मृकंडु और उनकी पत्नी ने तुरंत पहले विकल्प को चुना और इस प्रकार उनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई और उसका नाम उन्होंने मार्कंडेय रखा। वह बालक अति बुद्धिमान और भगवान शिव का बहुत बड़ा भक्त था। जब मार्कंडेय ने अपने जीवन के 16 वर्ष पूरे कर लिए तो उसने अपने माता पिता मृकंडु और मरुद्वती को बहुत उदास देखा। जब मार्कंडेय ने उनसे इसका कारण पूछा तो मृकंडु ने उसे भगवान शिव के वरदान के बारे में बताया। इस पर मार्कंडेय मुस्कुराए और अपने माता पिता से कहा कि वे आशा न खोएं। वह तब समुद्र तट की दिशा में निकल पड़े। वहां उन्होंने रेत से भगवान शिव का लिंगम बनाया और एक पैर पर खड़े होकर वह पूरा दिन भगवान शिव की भक्ति में ऐसे ही लीन रहे। मार्कंडेय के जीवन के सतारवें वर्ष का पहला दिन आ गया था तो मृत्यु के देवता यम के दो दूत मार्कंडेय को पृथ्वी से ले जाने के लिए आए, लेकिन मार्कंडेय के ध्यान की शक्ति इतनी तीव्र थी कि यम के दूत उनके निकट भी नहीं आ पा रहे थे। इससे क्रोधित होकर यम स्वयं मार्कंडेय को लेने के लिए समुद्र तट पर आए। बिना समय बर्बाद किए मृत्यु के देवता ने मार्कंडेय की गर्दन में अपना कमंद डाला और उसे लिंगम से दूर खींचना शुरू कर दिया। जब मार्कंडेय ने महसूस किया कि यम का फंदा उनके गले में कसता जा रहा है तो वह असहाय होकर रोने लगे। अपने भक्त की ऐसी दुर्दशा देख भगवान शिव अनायास ही मार्कंडेय और यम दोनों को आश्चर्यचकित करते हुए उस लिंगम से वहां प्रकट हो गए। भगवान शिव ने क्रोध में अपने त्रिशूल से मृत्यु देव को भेद दिया और वो वहीं गिर पड़े। यम देव को मृत देखकर समस्त लोकों में हड़कंप मच गया। स्वर्ग लोक से इंद्र और कई देवता नीचे पृथ्वी पर आ गए और भगवान शिव के पास गए। यम देव को मृत देख सभी देव डर गए थे और वो भगवान शिव से यम देव को पुनः जीवित करने की गुहार लगाने लगे, पर शिव जी ने ऐसा करने से मना कर दिया। तब मार्कंडेय ने स्वयं भगवान शिव से यम देव को क्षमा करने की गुहार लगाई और भगवान शिव मुस्कुराए, यम देव के मृत शरीर में प्राण डाल दिए। तब यम देव ने भगवान शिव से क्षमा मांगी और अपने निवास पाताल लोक में चले गए। जब सभी देव स्वर्ग लोक वापस चले गए तब भगवान शिव ने मार्कंडेय को कालातीत शाश्वत अर्थात चिरंजीवी होने का वरदान दिया।
अपने भक्त को आशीर्वाद देकर भगवान शिव कैलाश लौट गए और मार्कंडेय खुशी खुशी अपने घर चले गए। और इससे संबंधित एक और बात है, कई लोगों का मानना है जब मार्कंडेय ने भगवान शिव की तपस्या की थी तो जिस मंत्र का जाप वो कर रहे थे वो महामृत्युंजय का मंत्र था और इन्होंने ही इस मंत्र की उत्पत्ति की थी। पर हमें महामृत्युंजय मंत्र की उत्पत्ति से जुड़ी तीन रोचक कहानियां मिली। एक तो यही जिस पर हमने अभी वीडियो बनाया है। दूसरी कहानी में भगवान शिव ने इस मंत्र को संजीवनी विद्या या पुनरुत्थान की कला के लिए शुक्राचार्य को दिया था। और तीसरी कहानी ऋग्वेद से आती है और उसमें कहा गया है कि इसकी रचना महर्षि वशिष्ठ ने की थी। अगर आप में से किसी को भी इस बारे में जानकारी है तो कृपया कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। आज के वीडियो में बस इतना ही। जाने से पहले लाइक बटन जरूर दबा दीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए। आपसे फिर मिलते हैं एक नए रोचक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको शुभकामनाएं। नमस्कार। जय शिव शंभु भोलेनाथ।